Hello friends, welcome to my channel Saraswati teacher classes. जैसे कि हम यूपी टेट अपर प्राइमरी के Paper Solution देख रहे थे, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम यूपीटेट Science 2019 का Paper Solution देखेंगे और उसको समझने की पूरी कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और साथ ही में bell icon को प्रेस करें ताकि समय समय पर मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये वीडियो अच्छी लगती है तो अपने दोस्तों में शेयर करना इसे बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज की इस छोटी सी वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, एम द्रव्यमान के एक कण का संवेग पी है, इसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, आपको ये बताना है। और ये क्वेश्चन पहले भी यूपीटेट के पेपर में पूछा जा चुका है। गतिज ऊर्जा और संवेग के रिलेशन में एक फार्मूला आपको बताना है कि क्या रिलेशन बैठेगी। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया, यानी P square upon two M. Next question है, चार, दस और बारह ओम के प्रतिरोध के समांतर समूहों को पंद्रह वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है तो परिपथ में धारा होगी। चार ऑप्शन है, छः एम्पियर, चार एम्पियर, आठ एम्पियर या फिर दो एम्पियर। तो हमें यहाँ पे ये बताना है। तो करेंट का फार्मूला क्या होता है, तो वोल्टेज अपान रेजिस्टेंस। तो इसका करंट जो होगा वो छः एम्पियर होगा जब आप इस फार्मूले पे इसको सॉल्व करेंगे तो, यानी इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा, छः एम्पियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा एक लौह चुंबकीय है, निकल, लकड़ी, सोना या फिर मैग्नीज। ये हमें यहाँ पे बताना है। तो लौह चुंबकीय वो होता है जो किसी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड से बहुत ही स्ट्रांगली अट्रैक्ट होता है, जैसे कि आयरन, कोबाल्टो, निकल, ये तीनों के तीनों ये बहुत ही जल्दी उसकी तरफ खींचे जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही होगा, निकल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की चाल अधिकतम है जल में, निर्वात में, वायु में या फिर इस्पात पे। तो ध्वनि की चाल किस में है, आपको यहाँ पे ये पूछ रहा है। तो आपकी सॉलिड में होती है, ठोस में होती है, उसके बाद द्रव में होती है। सबसे कम गैस में होती है क्योंकि वहाँ कण दूर दूर होते हैं। और जो ध्वनि में होती है, कणों के पास जितने कण पास होंगे, कण में कंपन होगा तो दूसरे में वो ट्रांसफ़र होगा, तो सॉलिड में सबसे ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि इस्पात में या फिर स्टील में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कांच की एक छड़ को रेशम से रगड़ते हैं तब इस पर किस प्रकार का आवेश उत्पन्न होता है। चार ऑप्शन आपको दिया है और पूछ रहा है कि यहाँ पे कौन सा होगा। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का फ्लू नहीं होता, फ्लू होने से तो करंट उत्पन्न हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं। इलेक्ट्रॉन जो होते हैं अपने मटेरियल से लूज हो जाते हैं और दूसरा मटेरियल उसको गेन कर लेता है। जैसे कि जब ग्लास के रॉड को आप सिल्क से रब करेंगे तो जो ग्लास की रॉड है वो इलेक्ट्रॉनों को लूज कर देगी और इलेक्ट्रॉनों को लूज कर देने से ग्लास की रॉड पे किस तरह का चार्ज हो जाएगा, तो पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। और सिल्क इलेक्ट्रॉनों को गेन कर लेगा, उस पर नेगेटिव चार्ज हो जाएगी। तो इसका ऑप्शन ए सही होगा, यानी कि घन आवेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक घूमते हुए समतल दर्पण पर आपतित किरण साठ डिग्री कोण बनाती है तो परावर्तन कोण क्या होगा, ये आपको बताना है।
और प्ले मीटर में हमने पढ़ा भी कि जो एंगल ऑफ एसिडेंट है, जो हमारा नॉर्मल है, वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर होता है। तो यहाँ हमारा 60 डिग्री है तो परावर्तन कोण भी हमारा 60 डिग्री होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा ऊर्जा का नवीनीकरण संसाधन है? पेट्रोलियम, भूजल, प्राकृतिक गैस या फिर कोयला। किसको हम फिर से रीयूज कर सकते हैं वो हमें यहाँ पे बताना है। तो यहाँ पर सीधा सा आंसर होगा भूजल। इसको हम बार बार यूज कर सकते हैं क्योंकि अनंत है, हमेशा के लिए है, तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? त्वरण, द्रव्यमान, वेग या फिर बल। अभी मैंने आपको बताया था जो संवेग मोमेंटम होता है वो मास इंटू वेलोसिटी होता है। तो यहाँ पर कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होगी? तो द्रव्यमान इसका सही हो जाएगा, option number B. Next question है, एक नैनोमीटर बराबर होता है, चार ऑप्शन आपको दिया है, किसके बराबर होता है? तो बहुत से बच्चे इसको गलत कराते हैं, समझेंगे ten to power minus nine होता है, लेकिन वो मीटर के केस में होता है और यहाँ पर ऑप्शन सेंटीमीटर में पूछ रहा है, तो यहाँ पर ऑप्शन इसका ए हो जाएगा, यानी कि ten to power minus seven centimetre इसका ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसने एक्स किरणों का आविष्कार किया है? चार ऑप्शन दिया है और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है यूपी टेट या अदर एग्जाम के लिए। तो यहाँ पर इसका सीधा सा आंसर हो जाएगा ये, यानी कि रॉन्टजेन। इन्होंने ही एक्सरे की खोज की थी। तो फ्रेंड्स, मुझे आपसे कुछ शेयर करना है। मेडिकल से संबंधित कुछ काम होने से मैं आप सबको पंद्रह दिन तक क्लास प्रोवाइड नहीं करा पाऊँगी, उसके लिए सॉरी फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.